आज मैं आपके लिए लेक्टे आई हूँ गी की खोर्चन से बची भी मिठाई फ्रेंड्स यह देखने में इतनी संदर लग रहे हैं खाने में भी उतनी टेस्टी और यमी है गी बनाने के बाद जो हमारा लेप्टोब और बच जाता है उसे हम ठेक देते हैं लेकिन उससे हम इतनी टेस्टी और यमी मिठाई बना सकते हैं तो चलिए हम इसकी रेसिपी बनाना शिरूर करते हैं फ्रेंड्स मलाई से गी निकालने के बाद जो कुर्चन बच जाती है उससे हम यह मिठाई बनाएंगे इसे हम एक कडाई में डाल देंगे मैंने यह कडाई गरम करने के लिए रगती है इसे लगातार चलाते दाएंगे मैंने इसे हलका सा मिक्सी में भी चल किया था अब इसमें हम हमारा जो हमने तीन चाई लाइचिया का पाउडर बनाया है वह इसमें एड कर लेंगे अर्दा बाउल करीबन हम इसमें शक्कर डालेंगे लेकिन शक्कर को हम पहले पीस लेंगे इसमें एक से दो चमज करीबन नारील का गुरादा एड़ कर देंगे और आप जो भी नर्स इसमें डालना चाहिए और डाल सकते हैं आज को भी कुल धीमा ही रखना है प्रेंड्स मैंने कुछ काजू ले लिए हैं नर्स को डालके हम इसे अच्छी तर से मिक्स कर लेंगे अब इसमें मैं मिल्क पाउडर डालने वाली इसमें मैं दो चमज के कईबन मिल्क पाउडर एड़ कर दूंगी इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे आज को बंद कर लेंगे अब इसमें हम शुगर पाउडर एड़ कर लेंगे भड़ा से डाली फुलेंड्स और यहां पर आदा बाव शक्क्र लिया है अब इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे शक्कर को अच्छी तर से मिक्स करके मैंने इसमाइब 2 मिनिट के लिए गयास को वापस आउन कर दिया है जिससे की हमाई ही शकर जो है इसमें अ jużnia मैरिंट होके मिक्स हो जाए I इक लिखिए Friends, इसे एक थाली में निकाल देंगे मैंने यहाँ पे इक डाली ले लिए Friends इसमें हम इसे हैस निकाल देंगे यह देखिए फ्रेंट्स यह मैंने सारा जो मावा है को निकाल दिया है अब इसके उपर में कोकोनट चिटक तोंगी थोड़ा सार हमने इसमें थोड़ सी खस खस भी चिटक दी है आप चाहे तो कोई भी डाइफ रूट्स यूज़ कर सकते हैं इसे हम एक से दो गंटे तक फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे फ्रेंट्स मैंने इसमें ठाई को फ्रीज से बहार निकाल दिया है अब इसमें हम कट लगा देंगे फ्रेंट्स और इसमें जो साइब में एक्स्ट्रा गी बाहर आ गया है वह हम एक अलग छोटी कट्रोली में डाल गिए किसी भी रोटी या सब्जी में यूज कर सकते हैं यह लग रही है हमारी बिल्कुल बजार की कलाकन की जैसी मिठाई और यह खाने में भी उतनी टेस्टी है थैंक्यू फ्रेंट्स